हेलो फ्रेंड्स, मैं मेघा स्वागत करती हूँ आपका अपने channel study with MEGHA PATHAK पर। देखिए, हम टेस्ट टेस्ट सीरीज़ के थ्रू अपना पूरा कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं। मैं इस चैनल पर आपको ऑब्जेक्टिव फॉर्म में पूरा कोर्स कंप्लीट करवा रही हूँ। मैं मनोविज्ञान का सिक्स टेस्ट नंबर सिक्स लेने जा रही हूँ आज, और इसमें मैं आपको कोहलर का जो सूझ का सिद्धांत है वो कंप्लीट करवाऊँगी। इस एक वीडियो के बाद आपको कोहलर के सूझ के सिद्धांत में और कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ इन्हीं क्वेश्चंस को कर जाएंगे तो भी आपके एग्ज़ाम में आपको ये एज इट इज़ देखने को मिलेंगे। आप इस चैनल पर पूरा भरोसा करके इसको फॉलो कर सकते हैं और रीट के लिए अपनी बेस्ट तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस डायरेक्टली अगर हम डील करते हैं तो हमें एग्ज़ाम में कंफ्यूजन का सामना नहीं करना पड़ता। और मैं इससे पहले रॉबर्ट एम गैने का सिद्धांत करवा चुकी हूँ, थार्नडाइक के अधिगम नियम करवा चुकी हूँ। इसी तरीके से आज जो मैं आपके सामने लेकर के आई हूँ वो लेकर के आई हूँ कोहलर का अधिगम सिद्धांत। ये टेस्ट नंबर सिक्स है। इससे पहले फाइव टेस्ट हम ले चुके हैं। आप प्लीज़ जा कर के उनको भी देखिए, उनमें भी इसी तरीके से क्वेश्चंस बनाए गए हैं और एक और एक ही वीडियो के थ्रू आपका पूरा सिद्धांत जो है वो कंप्लीट करवा दिया गया है। तो चलिए आज हम अपना ये टेस्ट नंबर सिक्स स्टार्ट करते हैं। Let's start. Question number one, KOHLER के अधिगम सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? ए सूझ का सिद्धांत, बी इनसाइट थ्योरी, सी गेस्टाल्टवाद या डी ये सभी। देखिए जो इसका आंसर है वो होगा डी ये सभी, क्योंकि कोहलर का जो अधिगम सिद्धांत है वो सूझ का सिद्धांत, इनसाइट थ्योरी, गेस्टाल्टवाद, समग्राकृति, पूर्णाकार, इस तरीके के अन्य नामों से भी जाना जाता है। लेकिन अगर हम इसको इंग्लिश में सिर्फ एक ही नाम याद रख लेते हैं इनसाइट थ्योरी, क्योंकि हमारा जो पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आता है, तो इंग्लिश में आपको केवल इसका एक ही नाम देखने को मिल, दो नाम देखने को मिल सकते हैं, या तो इनसाइट थ्योरी या फिर गेस्टाल्टवाद इसको कहा जा सकता है। और हिंदी में इसके बहुत सारे वैकल्पिक नाम हैं जो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बता दूंगी। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, ये सभी। क्वेश्चन नंबर टू है, सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किसकी देन है? ए कोहलर की, बी कोफ्का की, सी वर्दिमर की या डी कर्ट लेविन की। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप मार्क कर लीजिए। ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी गया है और जो इसका आंसर है वो सुनकर आपको बहुत सब बहुत आश्चर्य होगा। इसका जो आंसर है वो आएगा सी वर्दिमर। जी, इसमें कोहलर नहीं आएगा। कहने को सूझ या अंतर्दृष्टि का जो सिद्धांत है वो कोहलर ने दिया है, लेकिन जब ये क्वेश्चन पुराने पेपर्स में आया तो आरपीएससी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दोनों ने इसका जो आंसर माना वो वर्दिमर माना। और अगर आरपीएससी या माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने एक बार मान लिया, जो आंसर मान लिया, हम उसमें कोई आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकते हैं। तो इसका जो आंसर है वो हमको वर्दीमर ही लगाना होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से देख करके जाएं, अपने माइंड में फिट कर लीजिए, चाहे जो करना पड़े वो करिए, लेकिन इसका आंसर जो रहेगा वो सी ही रहेगा, वर्दीमर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक निम्न में से कौन है? A Kohler, B Koffka, C Wertheimer या ये सभी। देखिए गेस्टाल्टवादी जो मनोवैज्ञानिक माने जाते हैं वो मनोवैज्ञानिक माने जाते हैं कोहलर, कोफ्का, वर्दीमर और कर्ट लेविन। ठीक है, तो इसमें ये तीनों ही ऑप्शंस में है, तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर फोर है, समग्रवाद के सिद्धांत में प्रयोग किस पर किए गए हैं? जो समग्रवाद, देखिए इसका गेस्टाल्टवाद का ही एक सब्सटीट्यूट नेम है समग्रवाद, और मैंने आपको पहले ही बताया स्टार्टिंग में कि इसको इंसाइट थ्योरी भी कहा जाता है, सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत भी इसी को कहा जाता है, गेस्टाल्टवाद कहा जाता है, समग्र समग्रवाद भी इसी को कहा जाता है, पूर्णाकार भी इसी को कहा जाता है। तो समग्रवाद जो है वो किसके बारे में भी बात कर रहा है, ये कर रहा है गेस्टाल्टवाद या फिर सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत के बारे में। तो देखिए उसमें प्रयोग किस पर किए गए थे ये हमसे ये पूछ रहा है। ए चूहे तथा कबूतर पर, बी बिल्ली पर, सी कुत्ते पर या डी चिंपांजी पर। तो देखिए इसका जो आंसर है वो है डी चिंपांजी पर। ये ये क्वेश्चन आप ये मत समझिए इजी क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस ही आने वाले हैं आपके एग्जाम्स में, आपको देखने को मिलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैनल पर मैं केवल वही मटेरियल लेकर के आती हूँ जो आपके एग्जाम रेलेवेंट है, जो एग्जाम में पूछा जा रहा है। अदरवाइज कोर्स तो इतना है कि अगर हम करने बैठेंगे और पूरा थ्योरेटिकल उसे पढ़ने बैठेंगे तो वो फिनिश ही नहीं होगा, और फिनिश भी होगा तो हम उसे कंप्लीट प्रिपेयर नहीं कर सकते। देखिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम में एक यही बात होती है, अगर सिलेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए तो आपको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, क्या छोड़ना है भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि क्या पढ़ना है। तो मैं इस, इस वाले चैनल पर मैं आपको ऑब्जेक्टिव फॉर्म में करवा ही इसलिए रही हूँ ताकि हम टू the point बात, बात को करें, टाइम वेस्ट ना करें और आंखों के आगे से ज़्यादा से ज़्यादा वो क्वेश्चंस निकालें। आप मेरे वीडियो को बार-बार देखें, बार-बार दो या तीन बार भी देखेंगे तो पूरा वीडियो आपको याद हो जाएगा। इसी तरीके से आप अपने पूरे एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। आ, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। मैंने उसका आंसर बता दिया था आपको, चिंपांजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, सूझ के सिद्धांत में जिस चिंपांजी पर प्रयोग किए गए हैं उसका नाम क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है दो बार, दो से तीन बार ये क्वेश्चन देखा गया है। तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा डी, सुल्तान। वैसे हम सभी को याद है क्योंकि ऑलरेडी हम प्रिपरेशन कर चुके हैं, या कई जो, जो नए फ्रेशर्स आए हैं उनके लिए तो मैं आपको बता देती हूँ कि डी रहेगा इसका आंसर, सुल्तान। और जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए तो मेरा चैनल बहुत यूज़फुल है क्योंकि उन्हें अभी इतना नॉलेज नहीं होगा और वो डायरेक्टली अगर मेरे क्वेश्चंस डील करते हैं तो एज it is उनको पेपर में देखने को ये मिल सकते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, सुल्तान। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किस तरह के ज्ञान को सूझ कहा गया है?
ए, पूर्व ज्ञान को, बी, निरंतर ज्ञान को, सी, आकस्मिक ज्ञान को, या डी, इनमें से सभी। देखिए, जो सूझ का सिद्धांत है वो आकस्मिक ज्ञान को इम्पोर्टेंस देता है। उसके कहने के सूझ का सिद्धांत ये कहता है कि व्यक्ति के सामने जब समस्या आती है तो वो समस्या पर एनालाइज करता है, काफ़ी टाइम तक हर चीज़ को, हर पॉइंट ऑफ व्यू को देखता है, उसका सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करता है और जो उसके माइंड में जो आइडिया आता है, उसको सॉल्यूशन का जो आइडिया आता है वो अचानक आता है। तो इसको जो लिया जाएगा वो सी यानी कि आकस्मिक ज्ञान की कैटेगरी में लिया जाएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। इसको आहा अनुभव भी कहा गया है। इसका जो एक और नाम है आकस्मिक ज्ञान का वो आहा अनुभव भी कहा गया है। ये भी एग्जाम में देखने को मिला है, इसलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसका आंसर है सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, अंतर्दृष्टि सिद्धांत में परिस्थिति के विभिन्न अंगों में क्या बनता है? ए टकराव, क्या उनमें टकराव बनता है? बी अलगाव, क्या उनमें अलगाव बनता है? डी अनुसरण, क्या एक परिस्थिति दूसरी परिस्थिति का अनुसरण करती है? या डी समन्वय बनता है? देखिए, सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत यही बताता है कि व्यक्ति के सामने जब समस्या आती है तो व्यक्ति समस्या के हर हिस्से को देखता है, उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए हर तरह से सोचता है और जब विभिन्न सम, समस्या के सॉल्यूशन के जब विभिन्न अंगों में समन्वय क्रिएट होता है तो अचानक ही उसको उसका हल मिल जाता है। तो जो इसका आंसर रहेगा वो होगा डी समन्वय। क्वेश्चन नंबर एट है सूझ का सिद्धांत या इंसाइट थ्योरी। देखिए, इस नाम को आप ज़रूर याद रखें, इंसाइट थ्योरी और गेस्टाल्टवाद, इसको इंग्लिश में याद रखना बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट जो साइकोलॉजी है उसमें सारे ही सिद्धांत सिद्धांत जितने भी हैं उनके नाम आप इंग्लिश में भी याद रखें, आपको बहुत ही सुविधा मिलेगी, क्योंकि हिंदी में इतने नाम हैं और एग्जामिनर नया नाम और क्रिएट करके दे सकता है, कुछ कहा नहीं जा सकता, तो हम वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए आप इंग्लिश में इसको याद रखें। सूझ का सिद्धांत इंसाइट थ्योरी या फिर गेस्टाल्टवाद कहलाता है। तो देखिए क्वेश्चन देखते हैं हम, सूझ का सिद्धांत किस तरह के बालकों के लिए उपयोगी है? ए पिछड़े बालक के लिए, बी कमजोर बालक के लिए, सी मंदबुद्धि बालक के लिए, या डी सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बालक के लिए। देखिए जो सूझ का सिद्धांत है उसमें अगर बालक पिछड़ा हुआ है, कमज़ोर है, मंद बुद्धि है, उसका आईक्यू लेवल इतना अच्छा है ही नहीं, तो वो समस्या का समाधान आखिर कैसे निकालेगा, वो कनेक्शन कैसे बनाएगा? किसी भी चीज़ के अंतर्गत जो कनेक्शन बनता है वो किस तरीके से क्रिएट करेगा, ये कमज़ोर बालक नहीं कर सकता, मंदबुद्धि बालक नहीं कर सकता। तो इस तरीके का जो सॉल्यूशन निकालने की जो कैपेबिलिटी होती है वो या तो प्रतिभाशाली बालकों में होती है जिनमें 140 प्लस जिनका आईक्यू लेवल होता है, या सृजनात्मक बालक भी हैं उनका भी आईक्यू लेवल काफ़ी अच्छा माना गया है, 120 से ऊपर उनका आईक्यू लेवल माना जाता है। तो जो समस्या का समाधान है वो सृजनात्मक बालक या प्रतिभा वाली, प्रतिभाशाली बालक ज़्यादातर निकाल पाते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, सृज, सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बालक। देखिए चिंपांजी पर भी प्रयोग इसीलिए किए गए थे क्योंकि जितने भी जीव जंतु पाए जाते हैं उनमें चिंपांजी का आईक्यू लेवल सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए उसी को फॉलो करते हुए सिद्धांत, जो सिद्धांत बनाया गया है वो सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बालकों के लिए बनाया गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, गेस्टाल्टवादियों ने सीखने के कित, कितने संप्रत्यय बताए हैं? ए दो, बी पाँच, सी तीन या डी दस। देखिए गेस्टाल्टवादियों ने जो सीखने के संप्रत्यय बताए हैं वो पांच संप्रत्यय बताए हैं। इसका आंसर पाँच हो जाएगा। मैं इसके संप्रत्यय आपको आगे बताऊंगी। देखिए पहला तो है लक्ष्य, व्यक्ति के सामने लक्ष्य आता है, फिर उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कोई बाधा उत्पन्न होती है, उस बाधा के उत्पन्न होने पर व्यक्ति के जो मस्तिष्क में है वो तनाव उत्पन्न होता है और उस तनाव से निजात पाने के लिए वो क्या करता है, जितनी भी पहलू हैं उनका समन्वय करता है, संगठन करता है, उनको अलग-अलग तरीके से देखता है, फिर बा-, बाद में उनका वो पुनर्संगठन करता है। पुनर्संगठन में वो अपनी समस्या को पूर्ण रूपेण देखता है, उसके समाधान को, और उसके बाद उसको लक्ष्य प्राप्ति हो जाती है। तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो पाँच हो जाएगा। मैंने आपको बता ही दिए हैं पांच तत्व कौन-कौन से हैं इसके अंतर्गत संप्रत्यय के: लक्ष्य, बाधा, तनाव, संगठन और पुनर्संगठन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, गेस्टाल्टवाद में ये पांचों संप्रत्यय किस रूप में दिए गए हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। हम जिन चीज़ों को लाइटली लेते हैं एग्जामिनर वहाँ क्वेश्चन उसी से पुटअप करता है। तो देखिए क्या ए समांतर क्रम में मिले हैं, बी विपरीत क्रम में, सी चक्रीय रूप में या डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी चक्रीय रूप में। मैंने अभी अभी आपको पूरे, पूरी चेन बताई थी कि पहले लक्ष्य आता है, फिर बाधा आती है, फिर तनाव आता है, उसके बाद संगठन होता है, फिर पुनर्संगठन होता है और अंत में वापस लक्ष्य प्राप्ति हो जाती है और फिर कोई नया लक्ष्य आता है, उसमें वापस से वही जो संप्रत्यय है वो बनना शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब ये हुआ कि वो एक चक्रीय क्रम में पाए जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी चक्रीय रूप में। देखिए मैंने आपको एक चक्र बनाकर के भी बता रखा है, <laughs> हालांकि ये पूरा अच्छे तरीके से <laughs> सर्कल नहीं बना हुआ है, मेरा ड्राइंग थोड़ा सा ख़राब है। तो आप इसको देख सकते हैं कि पहले लक्ष्य है, सेकंड नंबर पर बाधा दिया है, फिर तनाव, फिर संगठन, पुनर्संगठन और आफ्टर then वापस से लक्ष्य पर आ जाता है व्यक्ति, लक्ष्य उसको प्राप्त हो जाता है और वापस वही सर्कल स्टार्ट हो जाता है। तो एक सर्कल बना करके मैंने बता दिया, आप इसको भी अपने आपकी सुविधा के लिए बनाया गया है ये, तो आप इसको एक बार देख लीजिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सूझ का आधार क्या माना गया है?
ए, प्रयत्न करना, बी, स्वप्न देखना, सी, वास्तविक परिस्थिति या डी, कल्पना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अचानक से हमको ये, जब हम पूरा थ्योरेटिकल पढ़ते हैं तो हमारे माइंड में नहीं आती इस तरीके की चीज़ें, अगर हम थ्योरी पढ़ करके चले जाते हैं तो। देखिए क्वेश्चंस फेस करने से आपको बहुत ही सुविधा मिलेगी आपके पेपर के लिए। इसका जो आंसर है वो डी हो जाएगा, कल्पना। कल्पना इसलिए हो जाएगा क्योंकि व्यक्ति क्या करता है कि पहले व्यक्ति अगर कल्पना ही नहीं करेगा उसको सॉल्यूशन को ढूँढने के लिए तो वो किसी भी तरीके से आगे नहीं बढ़ सकता। तो जिसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। सर्वप्रथम व्यक्ति क्या करता है, कल्पना ही करता है, इसलिए सूच का आधार जो माना गया है वो कल्पना माना गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, गेस्टाल्टवाद किस भाषा का शब्द है? ए फ्रेंच, बी अंग्रेजी, सी हिंदी, डी जर्मन। देखिए ये प्रीवियस पेपर्स में आया गया है, उससे मैंने ये क्वेश्चन लिया है। प्रीवियस पेपर में तीन से चार बार ये क्वेश्चन देखा गया है, इसलिए मैंने अपने वीडियो में इसको इंक्लूड किया है। इसका आंसर हम सभी जानते हैं, गेस्टाल्टवाद किस भाषा का शब्द है? डी जर्मनी, ये जर्मन भाषा का शब्द है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गेस्टाल्टवाद का क्या अर्थ है? ए संकुचित, बी पूर्णाकार, सी समग्र या डी बी और सी दोनों। देखिए मैंने अभी अभी आपको गेस्टाल्टवाद के बारे में बताया था। गेस्टाल्टवाद के जो नाम है उन्हीं से ये जाहिर होता है कि समग्राकृति, पूर्णाकार, पूर्ण रूपेण, ठीक है, परिस्थिति को पूरे रूप में देखा जाता है, तो एक वास्ट रूप में परिस्थिति का एनालाइज किया जाता है, इसलिए जो इसका आंसर हो जाएगा वो बी पूर्णाकार और सी समग्र, ये दोनों ही इसमें आते हैं। संकुचित अर्थ हो नहीं सकता क्योंकि इसका अर्थ वो है ही नहीं, तो जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, बी और सी दोनों। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सूच का सिद्धांत कौन से शिक्षण सूत्र पर आधारित है? ए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से देखें क्योंकि ये क्वेश्चन आपको हो सकता है कि एग्जाम में देखने को मिले, तो ये क्वेश्चन एक बार हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ए अंश से पूर्ण की ओर, बी पूर्ण से अंश की ओर, सी सरल से कठिन की ओर, डी कठिन से सरल की ओर। देखिए अंश से पूर्ण की ओर तो हो नहीं सकता। अंश से पूर्ण की ओर क्या होता है कि जो सिद्धांत है वो छोटी-छोटी परिस्थितियों में देखता है और बाद में उसको जॉइंट करके और वो पूरा उसका सॉल्यूशन निकालता है। तो देखिए गेस्टाल्टवाद के तो ये विपरीत दिशा में ये थियरी काम कर रही है, क्योंकि गेस्टाल्टवाद का तो मतलब ही यही है कि पूर्णाकार पूर्ण रूप में व्यक्ति समस्या को देखता है, उसके सॉल्यूशंस को देखता है, बाद में उसके सॉल्यूशंस में आपस में समन्वय करके और उसका एक आधारभूत जो उपाय है वो उसको खोजता है। तो जो इसका आंसर है ये ए तो हो ही नहीं सकता। बी वाला जो आंसर है वो हम देखते हैं, पूर्ण से अंश की ओर। देखिए यही इसका आंसर है, क्योंकि व्यक्ति गेस्टाल्टवाद में क्या करता है, समस्या को पूरी तरीके से देखता है और बाद में उसका धीरे-धीरे छोटे-छोटे रूप में पहले पूर्ण रूप से देखता है और बाद में छोटे छोटे रूप में सभी तत्वों में आपस में समन्वय करके समस्या का समाधान निकालता है। अचानक उसके दिमाग में समाधान आता है, ऐसा नहीं है कि वो किसी पूर्व ज्ञान के आधार पर समान, समाधान निकालने के लिए बैठता है। वो जबकि क्या करता है, वो समस्या को पूर्ण रूपेण देखता है, एनालाइज करता है और अचानक ही उसके मस्तिष्क में जो है उसका समाधान आ जाता है। ये ये सिद्धांत इस, इसको फॉलो करता है सिद्धांत, इसलिए जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, पूर्ण से अंश की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, इकाई योजना कौन से संप्रदाय की देन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया गया है, आगे फर्स्ट ग्रेड में आ सकता है, सेकंड ग्रेड में आ सकता है। रीट के लिए तो मैं आपको बता ही रही हूँ कि रीट में तो इसकी बहुत संभावना है। तो इसका जो आंसर है वो है आ, आ, कौन से संप्रदाय की देन है ये पूछ रहा है। ए व्यवहारवादी, क्या ये व्यवहारवादी संप्रदाय की देन है? बी गेस्टाल्टवाद की देन है, सी ए और सी दोनों की देन है, या डी इनमें से कोई नहीं। देखिए व्यवहारवादी तो अलग ग्रुप हो जाता है, इसलिए ये है ही नहीं। और क्योंकि इकाई योजना की बात हो रही है, अब इकाई योजना क्या चीज़ है? अगर हमने बीएड किया है और अच्छे से किया है, आई I mean mean, अगर आपने रेगुलर बीएड किया हुआ है तो आपने देखा होगा कि वहाँ हमको एक यूनिट प्लान बनवाया जाता था, यानी कि इकाई योजना बनवाई जाती थी, जो कि हमारे सात दिन में हम क्या पढ़ाएंगे उस चैप्टर को पूरा एक इकाई के रूप में प्रस्तुत किया जाता था। तो वही इकाई योजना है। और जो गेस्टाल्टवाद है वो किसको फॉलो करता है, आपको मैंने अभी बताया है कि गेस्टाल्टवाद पूर्ण रूपेण को फॉलो करता है और इकाई योजना भी उसी को फॉलो करती है। तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, गेस्टाल्टवाद। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इकाई योजना के जनक का नाम बताइए। रट लीजिए इस क्वेश्चन को, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार आ, आ चुका है, आएगा और आता रहेगा। ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इस वीडियो में इसको इंक्लूड किया है। इसका जो आंसर है वो डायरेक्टली मैं आपको बता देती हूँ। देखिए फ्रॉबेल तो है नहीं, फ्रॉबेल ने तो आ, खेल के ऊपर आधारित एक पद्धति दी थी। स्किनर है नहीं, स्किनर ने चूहे और कबूतर पर प्रयोग किए थे। मारिया मॉन्टेसरी का की तो अपनी अलग कहानी है। मारिया मॉन्टेसरी ने बच्चों के लिए खेल पद्धति में अपना योगदान दिया था, तो ये नहीं है। एस सी मॉरिसन जो हैं वो इसका आंसर है। इकाई योजना के जो जनक हैं, अच्छी तरीके से आप इसको याद कर लीजिए, इसके जनक हैं एस सी मॉरिसन। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D, S C Morrison. Question number eighteen है, गेस्टाल्टवादी किसी भी परिस्थिति को किस रूप में देखते हैं? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इजी क्वेश्चन भी है, अगर जिसने ये सिद्धांत पढ़ा है वो अच्छे से गैस कर सकता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है एज वेल एज, क्योंकि इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन क्या है हम आंखों के आगे से निकालते हैं, लेकिन एग्जामिनर को पता है कि जो स्टूडेंट है वो किस पर फोकस करता है और किसको लाइटली लेकर के निकल जाता है, इसलिए क्वेश्चन वो वहीं से उठाता है जहाँ से हम उसको छोड़ देते हैं। तो इसका जो आंसर है वो समग्र रूप से हो जाएगा। हम पूरे सिद्धांत में एक ही बात पढ़ते हैं, गेस्टाल्टवाद समग्र रूप है, पूर्ण रूप है, पूर्णाकार को फॉलो करता है, तो जो इसका आंसर है वो बी हो जाएगा, समग्र रूप। देखिए विस्तृत रूप जो मैंने डी ऑप्शन में दिया हुआ है, इससे आप कंफ्यूजन आपके माइंड में आ रहा होगा कि विस्तृत रूप भी तो हो सकता है, लेकिन विस्तृत रूप जो होता है किसी भी चीज़ का विस्तार होता है और विस्तार के अंतर्गत या तो कोई लंबाई को फॉलो करता है या फिर उसके विड्थ को फॉलो करता है, लेकिन जो समग्र वर्ड है वो पूर्ण रूपेण मतलब लंबाई में, चौड़ाई में, ऊंचाई में हर तरह से समस्या को देखता है, उसके हर पहलू को देखता है, इसलिए जो डेफिनेट आंसर होगा वो बी ही होगा, समग्र रूप। देखिए इसी तरीके के ऑप्शंस आपके बनाए जाते हैं एग्जाम में, इसलिए आप इनको अच्छे से माइंड में देखिए। तो ये था मेरा जो सिद्धांत था आज मैं लेकर के आई थी आपके आपके सामने गेस्टाल्टवाद, जो कि कोहलर का सिद्धांत कहलाता है। लेकिन अगर आपके लिए कोहलर, कॉफ्का, वर्दिमर तीनों अलग अलग ऑप्शंस आ जाते हैं तो आप वर्दिमर को फॉलो करेंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि वर्दिमर आंसर माना था आरपीएससी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने, कोहलर को वो वेटेज नहीं देता है। दोनों बार जो आंसर्स माने गए हैं वो वर्दिमर ही माना गया है और हमें वही मानना है जो आरपीएससी फॉलो करता है। हमें हमें एग्जाम में अपना रिजल्ट अगर निकालना है तो हमें उसी को फॉलो करना पड़ेगा। तो जिसका आंसर है वो वर्दिमर आएगा। वैसे ये कोहलर का सिद्धांत माना जाता है। तो ये जो सिद्धांत था वो था कोहलर का सूझ और अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन मिलते हैं। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें करें शेयर करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं आप उन तक पहुंचाएं ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक नए सिद्धांत के साथ आपके सामने हाजिर होंगी। धन्यवाद।